श्री कृष्ण कहते हैं, रोज सुबह इन छह चीजों का दर्शन कर लेने से ही गरीबी का नाश होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, सुबह उठने के बाद इन चीज़ों का दर्शन कभी नहीं करना चाहिए। सुबह के समय इन चीज़ों को देखने मात्र से ही जीवन में दुर्भाग्य आता है। भगवान श्री कृष्ण ने कुछ ऐसी वस्तुओं के बारे में बताया है, यदि सुबह इन वस्तुओं के दर्शन कोई मनुष्य कर लेता है तो उसका सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल जाता है। पुराणों में प्रातःकाल के समय को सबसे अधिक महत्व दिया गया है। सभी प्रकार के व्रत अनुष्ठान, पूजा इत्यादि के लिए सुबह का समय ही सर्वोत्तम माना गया है। सुबह के समय हम जो भी कार्य करते हैं उसका प्रभाव दिन भर हमारे ऊपर रहता है। यदि सुबह सुबह सकारात्मक कार्य किए जाएं तो इसका लाभ हमें प्राप्त होता है, किंतु सुबह यदि हम अशुभ और निंदनीय कर्म करते हैं तो इसका नकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन पर अवश्य ही पड़ता है। और यदि हम नित्य ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे हमारे जीवन का पतन होने लग जाता है। पुराणों में कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई गई हैं जिन्हें केवल देख लेने से ही मनुष्य को पुण्य और लाभ की प्राप्ति हो जाती है, और कुछ ऐसी चीज़ों का वर्णन भी मिलता है जिन्हें सुबह उठने के बाद हमें भूल से भी नहीं देखना चाहिए। जो भी व्यक्ति रोज सुबह इन चीज़ों का दर्शन कर लेता है उसे दुख एवं दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं हमें सुबह किन चीज़ों का दर्शन करना चाहिए और किन चीज़ों के दर्शन नहीं करने चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं सुबह कौन सी चीज़ों का देखना अशुभ होता है। नंबर एक, वास्तु जानकारों का मानना है कि सुबह आंख खुलते ही व्यक्ति को आईना देखने से परहेज करना चाहिए। मान्यता है कि सुबह के समय व्यक्ति के शरीर में नकारात्मक ऊर्जा होती है जो चेहरे के द्वारा बाहर निकल जाती है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति आईना देखता है तो वे बाहर की जगह वापस से अंदर प्रवेश कर जाती हैं। इसलिए सबसे पहले सुबह उठकर अपना चेहरा धोएं, उसके बाद ही शीशा देखें। नंबर दो, पुराणों के अनुसार किसी भी व्यक्ति को सुबह उठने के बाद किसी भी चरित्रहीन और पापी व्यक्ति के दर्शन नहीं करने चाहिए। चरित्रहीन व्यक्ति के दर्शन करने से मन में काम भावना जागृत हो जाती है, जिस कारण व्यक्ति के मन में दिन भर बुरे विचार आते हैं। उसका ना ही पूजा पाठ में मन लगता है और ना ही किसी कार्य में। इसीलिए ऐसे किसी व्यक्ति का चेहरा कभी नहीं देखना चाहिए जो चरित्रहीन हो। नंबर तीन, श्री कृष्ण के अनुसार सुबह उठने के बाद किसी क्रोधी व्यक्ति के चेहरे के दर्शन करना अशुभ और अमंगलकारी होता है।
यह व्यक्ति के मन में भय की स्थिति उत्पन्न करता है। रोज सुबह किसी का क्रोधी मुख देख लेने से इसका बहुत ही अशुभ प्रभाव हमारे मन पर पड़ता है और व्यक्ति निराश एवं उदास रहने लगता है। साथ ही उसका स्वभाव भी क्रोधी बनने लगता है। इसीलिए क्रोधी व्यक्ति का चेहरा कभी ना देखें। इससे अच्छा है आप किसी मुस्कुराते हुए व्यक्ति की तस्वीर घर में लगाएं या अपने कमरे में श्री कृष्ण की तस्वीर लगाएं। ऐसा करने से आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। नंबर चार, वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह आंख खुलते ही बंद घड़ी को देखना अशुभ माना जाता है। सुबह उठकर इन्हें देखने से पूरा दिन खराब जाता है। इसके अलावा सुबह के समय सुई धागा या कोई नुकीली चीज देखने से भी परहेज करें। नंबर पाँच, वास्तुशास्त्र के अनुसार मनुष्य को सुबह उठने के बाद कभी गंदगी के दर्शन नहीं करने चाहिए। इससे जीवन दुर्भाग्य से भर जाता है, जीवन में नकारात्मकता आती है और व्यक्ति अधोगति करता है। इसीलिए कहा जाता है कि घर के आंगन को हमेशा स्वच्छ रखना चाहिए। घर के सामने कभी गंदा पानी और गंदगी कभी नहीं रखनी चाहिए। जिस घर के लोग रोज सुबह उठकर गंदगी के दर्शन करते हैं उन्हें जीवन भर गरीब और दुखी ही रहना पड़ता है। नंबर छः, वास्तु के अनुसार वैसे तो घर में आक्रामक पशु पक्षी की तस्वीर लगाने की मनाही होती है, लेकिन फिर भी अगर कोई लगाता है तो उसे सुबह के समय इन तस्वीरों को देखने से परहेज करना चाहिए। सुबह के समय इस तरह की तस्वीरों को देखने से पूरा दिन किसी वाद विवाद में ही गुजर जाता है। नंबर सात, शास्त्रों के अनुसार कहते हैं कि सुबह उठकर अपनी या किसी और व्यक्ति की परछाई भी न देखें। सुबह उठकर परछाई को देखने से पूरा दिन इसका असर देखने को मिलता है और आप दिन भर तनाव, डर या गुस्सा महसूस करते हैं। इसलिए कभी भी बिस्तर से उतरने के बाद कभी भी पहले परछाई न देखें। आइए अब जानते हैं भगवान श्री कृष्ण के अनुसार सुबह कौन सी चीजें देखना शुभ होता है। नंबर एक, वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह उठकर सबसे पहले अपनी हाथों की हथेली को देखना शुभ माना जाता है। कहते हैं कि हथेलियों को देखते हुए गायत्री मंत्र या फिर कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, पर बातें कर दर्शनम मंत्र का जाप करना चाहिए। अगर सुबह आंख खुलते ही भगवान की फोटो, मोर की आंखें, फूल आदि दिखाई देते हैं तो आपका दिन अच्छा जाता है। इसलिए कोशिश करें कि सुबह के समय इन्हीं चीज़ों को देखें ताकि पूरा दिन सकारात्मक एनर्जी के साथ बीत सके। नंबर दो, गाय हिंदू धर्म में पूजनीय है। शास्त्रों में गाय को भगवान के समान माना जाता है। गाय के गोबर का भी बहुत महत्व है। किसी भी स्थान को पवित्र करने के लिए गाय के गोबर का प्रयोग किया जाता है। यदि मनुष्य पवित्र भावना से गाय के गोबर को मात्र देख ले तो भी उसे पुण्य की प्राप्ति हो जाती है।
नंबर तीन, अगर सुबह उठने के बाद आपके कानों में कहीं से मंदिर के घंटे और घड़ियालों की आवाज़ पड़े तो उसे बहुत ही शुभ माना जाता है। यह संकेत है कि आपके ऊपर भी अब ईश्वरीय कृपा होने वाली है। आपके रुके पड़े काम अब पटरी पर आने लगेंगे। घर से नौकरी के सिलसिले में अगर कहीं जाएं तो आपको किसी के घर से पूजा की घंटी की आवाज़ सुनाई दे या फिर कोई व्यक्ति आरती गा रहा हो या फिर कहीं से हवन करने की ध्वनि आए तो इसे बहुत ही अच्छा माना जाता है। नंबर चार, फसलों से भरे हुए खेत देखना हर किसी को पसंद होता है। हरे भरे खेतों को देखकर मन को शांति मिलती है। फसलों से भरे हुए खेत केवल सुंदरता ही नहीं, पुण्य के भी प्रतीक होते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार पकी हुई फसलों से भरे हुए खेत को देखने से मनुष्य को पुण्य और लाभ मिलता है। नंबर पाँच, श्री कृष्ण के अनुसार सुबह सुबह तुलसी के पौधे के दर्शन करने मात्र से व्यक्ति के सभी पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं। सुबह तुलसी को जल देने से व्यक्ति की दरिद्रता का नाश हो जाता है। शाम को तुलसी के पास दीपक जलाने से घर से नकारात्मकता समाप्त हो जाती है और घर में कलेश नहीं होता है। नंबर छः, अगर आप सुबह के वक्त किसी काम से बाहर निकलें और आपको लाल कपड़े पहने कोई सुहागिन महिला दिख जाए तो समझ लीजिए कि अब आपकी किस्मत भी चमकने वाली है। सुहागिन स्त्री के दर्शन होना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि सुबह सवेरे गोबर, सोना, तांबा, हरी घास देखना भी शुभ माना गया है। यह वस्तुएं आपको प्रकृति से जोड़े रखती हैं और आपका दिन शुभ बनाती हैं। इन वस्तुओं को शुभता के प्रतीक के तौर पर देखा जाता है और सुबह के वक्त इनका दिखना बहुत शुभ होता है। तो दोस्तों, यह थी वह सात चीज़ें जिनके दर्शन रोज सुबह उठकर करने चाहिए। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें, साथ ही कमेंट में जय श्री राधे कृष्णा अवश्य लिखें। और आगे भी ऐसे बेहतरीन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहो और मस्त रहो।